नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. दिनांक 8 सितंबर, एक नया दिन, एक नया सवेरा, एक नई सुबह और आप लोगों का सानिध्य, आप लोगों का साथ हमारे साथ। बताएंगे आज षष्ठी के श्राद्ध के विषय में। षष्ठी का श्राद्ध जब आप कर रहे हैं अपने पितरों के लिए, तो शुभता को बनाए रखने के लिए, पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए क्या उपाय करना चाहिए। आज षष्ठी का श्राद्ध है, आज विशेष दिन है उन समस्त लोगों के लिए जो आज की तिथि पर दिवंगत हुए हैं। और कल 9 तारीख, कल तक आप हमसे गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं और 11 से लेकर के 17 सितंबर तक हम आपसे गया जी में मुलाकात करेंगे। गया जी में अगर आप मिलना चाहते हैं या हमारे द्वारा अपने पितरों का पिंडदान करवाना चाहते हैं, तो दोनों परिस्थितियों में जो नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहा है nine three five four six one nine two five zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine five six zero four four seven zero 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 पर कॉल या व्हाट्सएप करिए। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की। आज का पंचांग आश्विन माह कृष्ण पक्ष षष्ठी तिथि, चंद्रमा दोपहर तीन बजकर आठ मिनट तक मेष में, इसके बाद चंद्रमा का वृषभ राशि में प्रवेश। नक्षत्र भरणी सुबह आठ चौबीस तक, इसके बाद कृतिका नक्षत्र आज लग जाएगा। योग व्याघ्यात तदनुसार दिनांक 8 सितंबर दिन मंगलवार। मंगलवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, दोपहर तीन से चार बजकर तीस मिनट तक। राहु काल अशुभ समय जिसमें नए और शुभ काम नहीं किए जाते। गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर बारह बजे से एक बजकर तीस मिनट तक। गुलिक काल वो समय होता है जब आप हर एक शुभ काम आरंभ कर सकते हैं, काम आपके बनते चले जाते हैं। शुरुआत करते हैं मेष से लेकर के मीन तक। आज का दिन आपका कैसा बीतेगा, बेहतर करने के लिए पितरों का आशीर्वाद लेने के लिए क्या उपाय करें, आइए जानते हैं आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, मन थोड़ा विचलित होगा आज, शिक्षा से विमुखता होगी, शिक्षा में मन नहीं लगेगा। व्यापार बेहतरीन, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, व्यापार में कुछ विशेष उपलब्धि मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर के लिए वाहन का सुख मिलेगा और अविवाहितों के लिए शादी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र में कुछ स्थितियां हाथ से निकल रही हैं तो कुछ हाथ में आ रही हैं।
दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा, रिश्तों में मधुरता रहेगी, तनाव कम होगा। आज दिनांक 8 सितंबर लव लाइफ की स्थिति में कुछ सुधार हो रहा है। आज 8 सितंबर को स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना है अगर आपकी राशि मेष है? मेष राशि वालों के लिए आज षष्ठी का श्राद्ध पितरों के निमित्त किसी बुजुर्ग को दवा का दान कर दीजिएगा। और क्या नहीं करना है आज मेष वालों को? किसी को धन उधार नहीं देना है। सफेद रंग शुभ है। 75% का विलक्षण भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, शिक्षा में आई बाधाएं दूर होंगी, पढ़ाई आज अच्छी करेंगे, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार प्रभावित होगा, बिजनेस की स्थिति डामाडोल है, बिजनेस को लेकर के आज आशंकित रहेंगे। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता रहेगी, वाहन का सुख मिलेगा, नई नौकरी की संभावनाएं हैं। सरकारी क्षेत्र में कोई दोस्त मददगार साबित होगा, बड़े काम आज संपन्न हो सकते हैं, कोई बहुत बड़ी समस्या का हल निकलेगा। आज लव लाइफ की स्थिति बताएंगे हम। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तनाव कम हो रहा, संतान का सुख मिलेगा, मुश्किलों से बाहर आएंगे। दाम्पत्य जीवन आपका सुधार है, कुछ मसले हल निकल आएंगे आज। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डावाडोल होगी, लव लाइफ में बहुत अच्छा सामान्य स्थिति नहीं है। स्वास्थ्य का मामला लाभ देगा, स्वास्थ्य में बहुत सुधार होगा। वृषभ राशि के लिए आज का दिन उपाय क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? षष्ठी का श्राद्ध है आज। गेहूं और चावल अलग अलग बर्तन में रखकर किसी जरूरतमंद को दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? कम से कम दूसरों के साथ स्वयं को साध लीजिएगा, एडजस्ट करना सीखिएगा। लाल रंग की शुभता है, चौवन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। mithun rashi, रुके कार्य बन जाएंगे, पढ़ाई में मन लगेगा, शिक्षा में आई बाधाएं दूर होंगी। व्यापार में नुकसान हो सकता है, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है, व्यापार में कुछ तनाव बढ़ रहा है। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता है, मुश्किलों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर में कोई बहुत सकारात्मक स्थिति आएगी। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें बढ़ रही हैं, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सावधान रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, रिश्ता मधुरता की तरफ है, कुछ बड़ी मुश्किल का हल निकलेगा। लव लाइफ की स्थिति कहीं से भी ठीक नहीं है, लव लाइफ में कुछ बड़ा बोझ आप पर पड़ सकता है परिजनों के द्वारा। mithun rashi, स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन आंखों की तकलीफ देगा और लूज मोशन की शिकायत रहेगी। उपाय क्या करना चाहिए आज? आज किसी बड़े बुजुर्ग को कुछ दवाओं का दान देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज बहुत ज़्यादा उलझन नहीं पालना है। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर। कर्क राशि, पढ़ाई के लिए आज तनाव बढ़ रहा है, शिक्षा में मन नहीं लगेगा। टीचर्स के साथ कुछ विवाद की स्थिति आ सकती है। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी है। व्यापार में कुछ नुकसान था लेकिन वो दूर हो जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में मानसिक शांति मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बहुत अच्छा होगा, नौकरी में प्रमोशन हो सकता है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति कुछ डामाडोल और फिर शाम होते होते सामान्य हो जाएगी। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है, संतान का सुख मिलेगा, प्रसन्नता रहेगी, मुश्किलों का हल निकलेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार होगा। लव लाइफ में कुछ बहुत सकारात्मक होने की संभावनाएं बनती हैं। लव लाइफ को लेकर के सजग रहना है। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है और लव लाइफ में भी सजगता रख लेंगे तो अच्छा ही रहेगा। आज पितरों के लिए कर्क राशि वालों को क्या उपाय करना चाहिए? तीन पौधों में जल देकर एक किसी जरूरतमंद को भोजन करा दीजिएगा। और क्या नहीं करना है? अगर आपकी राशि कर्क है तो दुश्मन को कम नहीं आंकना है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत इकसठ। सिंह राशि, मानसिक शांति नहीं है आज, तनाव बढ़ सकता है, पढ़ाई नहीं होगी आज। व्यापार अच्छा चलेगा, पार्टनरशिप टिक जाएगा, बड़ा ऑर्डर मिल सकता है। आज प्राइवेट सेक्टर में वाहन का सुख मिलेगा। शादी नहीं हुई थी तो तय हो सकती है। सरकारी क्षेत्र में कुछ स्थितियां आपके हाथ में हैं तो कुछ हाथ से बाहर हैं। आज दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। ससुराल से रिश्ता मधुर होगा, लेकिन लव लाइफ में आज सुधार नहीं होगा। लव लाइफ की स्थिति कहीं से भी ठीक नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आप पर भरोसा होना टेढ़ी खीर है। आज लापरवाही करेंगे तो आज हॉस्पिटलाइज्ड होना पड़ेगा। आज षष्ठी के श्राद्ध के दिन दिन को बेहतर करते हुए बड़ों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए सिंह राशि वालों को काले तिल का दान जरूरतमंद को करना शुभ होगा। जरूरतमंद ना मिले तो कहीं गौशाला में भी कर सकते हैं। सिंह राशि के लिए क्या नहीं करना है आज? आज किसी को वाहन उधार नहीं देना है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। kanya rashifal, सब कुछ बहुत सामान्य है, किसी तरह की मुश्किल नहीं आएगी, कोई दोष नहीं रहेगा। पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में सुधार होगा। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में तनाव खत्म होगा। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी पर आंच आ रही है, स्थिति अच्छी नहीं है। सरकारी क्षेत्र में बहुत बेहतर स्थिति रहेगी, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बहुत सकारात्मक होगा। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक है, परेशानियों का अंत होगा, मुश्किलों से बाहर आएंगे। लव लाइफ की स्थिति में सुधार है, शादी की चर्चा कर सकते हैं। हर हाल में सकारात्मकता जुड़ी रहेगी। लव लाइफ आज दोपहर के बाद कोई नया प्रपोजल भी मिल सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की तकलीफ, दांत और पेट की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आज कन्या राशि आपकी है और पितरों के लिए षष्ठी का श्राद्ध कर रहे हैं तो जौ के आटे में काले तिल मिलाकर गौशाला में देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है आज? उधार नहीं देना है। गुलाबी रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। tula rashi, दिनांक 8 सितंबर, पढ़ाई के लिए अवसर आज बहुत मिलेंगे। शिक्षा में कोई दोष नहीं आएगा। शिक्षा क्षेत्र में कुछ बहुत सकारात्मक होगा। व्यापार भी अच्छा है, बिजनेस में मुश्किलों का हल निकलेगा। व्यापारिक नुकसान से बाहर आ जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी, प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह का दोष नहीं आएगा। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें बढ़ सकती हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बहुत सकारात्मक होगा। दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा सुधार है, दाम्पत्य जीवन में कुछ समस्याएं भी हैं। दाम्पत्य जीवन को सकारात्मक लेकर के चलने की स्थिति बनानी होगी। लव लाइफ में कुछ मानसिक अशांति आ सकती है आज। आज कोई दोस्त धोखा दे सकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आंखों की तकलीफ, दांत में दर्द और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। tula rashi के लिए उपाय क्या करना चाहिए आज? आज अपने हाथ से किसी बड़े बुजुर्ग को कोई ज़रूरतमंद दिख जाए तो रोटी और दाल का दान शुभ होगा। मान लीजिए खाना बना हुआ नहीं कोई ले पाता है तो गेहूं और दाल, पीली दाल कहीं दान कर दीजिएगा। पितरों के लिए करना है, ये ध्यान रखिएगा। tula rashi के लिए क्या नहीं करना आज? आज ब्लैक कलर नहीं पहनना है। ऑरेंज रंग की शुभता है आज। छप्पन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, शिक्षा के लिए आज बहुत सकारात्मक स्थिति रहेगी। पढ़ाई में किसी तरह की समस्या नहीं दिखाई देती। शिक्षा में सुधार भी होगा। व्यापार प्रभावित होगा। बिजनेस की स्थिति आज डावाडोल है। बिजनेस में नुकसान भी उठा सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी आज। नौकरी में बदलाव होगा।
सकारात्मक नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति सुधर रही है। सरकारी क्षेत्र में किसी तरह की मुश्किल नहीं आएगी। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा। दाम्पत्य जीवन उलझ सकता है। दाम्पत्य जीवन में किसी तरह का बड़ा तनाव हो सकता है। आज पति पत्नी के बीच कुछ स्थितियां हाथ से निकल रही हैं। लव लाइफ में सुधार होगा। लव लाइफ में आज कुछ अच्छा एक्सपेरिमेंट करेंगे, उसका हल निकलेगा। स्वास्थ्य के मामले में तनाव खत्म हो रहा है। आज दवाओं का सेवन सूट करेगा और कुछ बहुत सकारात्मक होगा। उपाय क्या करना है वृश्चिक राशि वालों को? अगर आपकी राशि वृश्चिक है तो आज अपने पितरों के लिए किसी मकान बनाने वाले मजदूर को हरी सब्जी का दान और कुछ पैसा भी दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? सामने वाले को कम नहीं आंकना है। सफेद रंग शुभ है। इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, सब कुछ बहुत सकारात्मक होगा। शांत चित्त होकर के कदम बढ़ाइएगा। पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार प्रभावित होगा। बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता रहेगी। प्राइवेट सेक्टर सब कुछ बहुत सकारात्मक स्थिति पैदा करेगा। सरकारी क्षेत्र में मानसिक अशांति रहेगी। सरकारी क्षेत्र में परिस्थितियां आपके हाथ से बाहर जा रही हैं। दाम्पत्य जीवन आपका प्रभावित हो रहा है। दाम्पत्य जीवन की स्थिति कहीं से भी ठीक नहीं है। लव लाइफ में आज ब्रेकअप तक की स्थिति आ सकती है। कुछ पुरानी समस्याएं भी बाहर आएंगी। दोपहर के बाद अपने आप को संयमित रखिएगा। लव लाइफ ऐसे ही चलेगा। स्वास्थ्य आज सुधार हो रहा है। दवाओं का सेवन कम होगा। स्वास्थ्य में आई बाधाएं दूर होंगी। धनुराशि, धनुराशि के लिए आज का दिन उपाय क्या करना चाहिए? अगर आपकी राशि धनु है, षष्ठी का श्राद्ध है आज। कच्चा चावल और आटा और हरी सब्जी, ये तीन चीजों का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है आज? आज झूठी कसम नहीं खानी है। बादामी रंग शुभ है। पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, कुछ सकारात्मक सुधार स्वतः हो जाएंगे। मानसिक शांति मिलेगी। पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार में सुधार होगा। बिजनेस में रुके धन की प्राप्ति होगी। आज बड़ा कुछ शुरू कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए बाधाएं आएंगी। आज नौकरी में अड़चने आएंगी। बॉस के साथ विवाद होगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति सुधर रही है। सरकारी क्षेत्र में किसी तरह का दोष नहीं आएगा। कुछ बहुत सकारात्मक हो सकता है। दाम्पत्य जीवन में सुधार आएगा। दाम्पत्य जीवन में स्थितियां आपके पक्ष में हैं। मैरिड लाइफ कुछ बहुत अच्छा होगा।
पति पत्नी के बीच एक दूसरे को समझने की स्थिति बन जाएगी। लव लाइफ में मुश्किलें आ रही हैं, लव लाइफ कहीं से भी ठीक नहीं है, परिस्थितियां आपके हाथ से बाहर जा रही हैं। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में मकर राशि वालों को आज शुगर, किडनी और ब्लड प्रेशर की शिकायत हो सकती है। मकर राशि है तो प्रयोग के तौर पर आज का दिन षष्ठी के श्राद्ध के समय में शिवलिंग पर कच्चा दूध और शहद अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है आज, स्त्री का अनादर नहीं करना है। लाल रंग शुभ है, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, दिनांक 8 सितंबर दिन मंगलवार, पढ़ाई में सुधार हो रहा है, पढ़ाई अच्छी तरह से करेंगे, पढ़ाई में मन लगेगा। व्यापार प्रभावित होगा, बिजनेस की स्थिति कहीं से भी ठीक नहीं है, बिजनेस में कुछ समस्याएं गंभीर हो रही हैं। प्राइवेट सेक्टर में सुधार हो रहा है आज, वाहन का सुख मिलेगा, शादी की चर्चा कर सकते हैं, नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें आएंगी, धन कहीं फंस सकता है। दाम्पत्य जीवन में सकारात्मकता रहेगी, आज परिवर्तन होगा, पति पत्नी के बीच तनाव कम होगा। लव लाइफ में कुछ कानाफूसी होगी, इधर उधर का लगना बजाना और शक की दीवार खड़ी हो सकती है। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की तकलीफ, माइग्रेन की समस्या, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है तो आज गौ माता को हरा चारा देना आपके पितरों का आशीर्वाद दिलवाएगा। क्या नहीं करना है, बड़ों को जवाब नहीं देना। हरा रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। अगली राशि मीन, पढ़ाई पूर्ण हो जाएगी, पढ़ाई में कोई दोष नहीं है। व्यापार प्रभावित होगा, पार्टनरशिप टूट सकती है। सरकारी क्षेत्र अद्भुत रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ विशेष उपलब्धि मिलेगी। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक है, आज परिवर्तन शुभ होगा, संतान का सुख मिल सकता है। लव लाइफ में आज कुछ सुधार नहीं आएगा, लव लाइफ में बोझ बढ़ेगा, एक दूसरे को बोझा की तरह देखेंगे। स्वास्थ्य के मामले में कमर, बैक, घुटना और आंखों की तकलीफ हो सकती है। प्रयोग के तौर पर षष्ठी का श्राद्ध आज पितरों का आशीर्वाद लेने के लिए गुड़ का दान करना और पानी का दान करना शुभ होगा। पितरों का नाम लेकर क्या नहीं करना है। आज का दिन किसी को कमजोर मत समझिएगा। नीले रंग की शुभता है आज, चौसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मेष से लेकर मीन तक आज का दिन भाग्याक्षर कैसे शुभ कर सकता है जानकारी देंगे हम, लेकिन ये बता दें कि आगामी 11 से 17 सितंबर आप हमारे साथ गया जी में पिंडदान करवा सकते हैं, उसका लाभ ले सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए nine three five four six one nine two five zero पर व्हाट्सएप कर दीजिए। आइए बताते हैं मेष से लेकर मीन तक का आज का भाग्याक्षर। मेष राशि, या अक्षर वृषभ, जा मिथुन, ला अक्षर कर्कटा सिंह, भा अक्षर कन्या, म तुला, ना अक्षर वृश्चिक, घ धनु, ला अक्षर मकर, पा कुंभ, का अक्षर मीन, ध।
ये शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिखना होता है, रख लीजिए। बात कर लेते हैं आज के सक्सेस की कि तीन बूंद सरसों का तेल उल्टे पांव पर गिराइए, फिर थोड़ा सा रगड़ दीजिए। मोजा पहनिए, जूता पहनिए, चप्पल पहनिए, कदम बढ़ाइए। कोरोना अभी ख़त्म <laughs> नहीं हुआ है, देखिए तेईस तक अभी ऐसे ही रहेगा। शुभकामनाएं हमारी आपके उज्जवल भविष्य की। फिलहाल हमें अनुमति दीजिएगा, लेकिन आप सब हमसे आज और कल अभी और मिल सकते हैं गाजियाबाद में। Nine nine one zero two nine one eight five zero दिनेशवा का नंबर है, कॉल करें, व्हाट्सअप करें और गाजियाबाद मिलने का समय ले लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. हमें अनुमति दीजिएगा, आप लोगों का दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।